नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में जिसका नाम है सियासी ड्रामा और मैं हूं आपके साथ Jyoti. ज्योतिरादित्य सिंधिया नेता नहीं भगवान है, और ये कहा मंत्री imrati ने। मध्य प्रदेश की नवनियुक्त मंत्री imrati देवी ने कहा कि congress नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री यानी कि jyotiraditya scindia उनके नेता नहीं है बल्कि उनके भगवान हैं, जिनकी वह पूजा करती हैं। kamalnath मंत्रिमंडल का मंगलवार को गठन हुआ था और नवनियुक्त अधिकांश मंत्री तमाम बड़े नेताओं के समर्थकों के तौर पर पहचाने जाते हैं। यही कारण है कि इन मंत्रियों में अपने अपने नेताओं के प्रति निष्ठा कई ज्यादा है। नवनियुक्त मंत्री imrati देवी ने जो बयान दिया है उसकी पुष्टि करते हुए उन्होंने कहा कि जो ये मंत्री पद की शपथ लेने के बाद संवाददाताओं से चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि सिंधिया हमारे नेता नहीं बल्कि हमारे भगवान हैं, मैं उनकी पूजा करती हूँ। congress में किसी इसी तरह की गुटबाजी बिल्कुल भी नहीं है, सभी congress के लिए हैं और नेता ने सभी ने इन्हें मिलकर चुनाव लड़ाया था। imrati देवी की गिनती सिंधिया गुट के मंत्री के तौर पर होती है। imrati देवी को सिंधिया गुट की माने जाने से कोई भी ऐतराज नहीं है। उनका कहना यह है कि राज्य में congress की सरकार बनी है, महिलाओं पर होने वाले अपराध और रोक लगाने के अलावा नौजवानों को रोजगार देने के प्रयास किए जाएंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि जब से तीन राज्यों में congress की सरकार आई है तब से जो चुनावी माहौल है वो congress के पक्ष में हमें दिखाई दे रहा है। चाहे हम राजस्थान की बात करें, छत्तीसगढ़ की बात करें या फिर हम किसी और राज्य की बात करें। और अगर ये जो विधानसभा चुनाव हुए थे, यहाँ पर अगर किसी भी कड़ी में या फिर किसी भी राज्य में congress कमजोर दिखाई देती तो इसका हर्जाना उसे भुगतना पड़ता और शायद 2019 के चुनाव में उसको जगह नहीं मिल पाती और कहीं ना कहीं congress का वजूद ही खतरे में पड़ जाता। इसी के चलते rahul gandhi, jyotiraditya scindia और बाकी के जो नेता हैं यानी कि sachin pilot, kamalnath, ashok gahlot, ये सारे ही नेताओं ने जो कड़ी मेहनत की है चुनाव जीतने के लिए, उसका फल इनको मिल गया है। कहीं ना कहीं ये अपनी कोशिशों में कामयाब हो गए हैं। अगर मैं बात करूं rahul gandhi की, तो rahul gandhi ने बहुत सारी सभाएं की विधानसभा चुनाव को जीतने के लिए और अपने आप को मजबूत और अपने आप को आगे रखने के लिए मोदी से उन्होंने हर एक वो कोशिश की और जनता को लुभाने का हर एक जो जोड़ तोड़कर उन्होंने फॉर्मूला निकाला वो कामयाब हो गया और उनकी सरकार हर जगह आ गई। यानी कि तीन राज्यों में, राजस्थान में, एमपी में और छत्तीसगढ़ में congress की सरकार बन गई। जैसे कि आप जानते हैं 2019 का चुनाव विधानसभा चुनाव से भी ज्यादा और भी ज्यादा दिलचस्प होने वाला है और उसी को लेकर अब जैसे ही विधानसभा चुनाव खत्म हुए और अब तैयारी शुरू हो गई है अगले साल के चुनाव की, यानी कि 2019 चुनाव के लिए। तो सभी नेता, जितने बड़े-बड़े नेता हैं, अगर हम सिंधिया की बात करें या फिर sachin pilot की बात करें या फिर किसी और बड़े नेता की बात करें, congress के जो दिग्गज नेता हैं, उनकी जो रणनीतियां हैं वो बननी शुरू हो गई हैं और उनको कैसे उन्होंने भाजपा और अन्य दल को पछाड़ना है, इसकी पूरी रणनीतियां वो अभी से बना रहे हैं और उसके काम पर लग गए हैं। तो देखते हैं कि जब विधानसभा चुनाव में उन्होंने बाजी मार ली और उन्होंने कर दिखाया जो उन्होंने सोचा था, तो वही चीज वो 2019 के चुनाव में कर पाते हैं या फिर नहीं, ये चीजें वक्त के साथ-साथ हमारे सामने आ जाएंगी। 2019 में किसकी सत्ता आती है, विधानसभा चुनाव की तरह congress बाजी मार लेगी या फिर 2019 के चुनाव में भाजपा को दोबारा से उभरने का मौका मिलेगा, ये तो 2019 का चुनाव ही बताएगा। तो मैं जल्दी लौटूंगी राजनीति से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के साथ। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसके साथ साथ Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें। धन्यवाद।